नमस्कार स्वागत है आपका वन इडिया की खास पेशकर्श रन बांधूरे में आए आज बात करते हैं इंडियन एरफूस के पहले पर विर्चक्ट से सम्मानित फ्लाइंग आफिसर निर्मल जीद सिंग शेखुपी निर्मल जीद भार्टबायुस दिना के वो अफसर थे जिन्होंने 1971 में पाकिस्तान के मन्सूबों को राक में तब्तिल कर दिया था श्रीनगर एरफूस पर हमला करने आये पाकिस्तान के तीन फाइटर प्लेन से अकेले टक्रा गए थे जिसमें दो को मार किराया बाकी चार को भागना पड़ा। भार्टबायुस दिना के इस जाबास आफिसर निर्मल जीद सिंग शेखों का जन 17 जुलाई 1945 हो लुध्याना के इस्तेवाल गाव में हुआ था। उनके पिता का नाम प्रिलोक सिंग शेखों और माता का नाम हर बंसकौर था। उनके पिता भी हर दियवायुस दिना में अपनी सेवा दे चुके थे और मानत फ्लाइट लेटिनेंट के तौर पर सेवा निर्वरित हुए थे। पिता का भी उन पर काफी प्रभाव पड़ा 14 दिसंबर 1971 को निर्मल जीट सिंग पाकिस्तान के साथ युद्ध में शहीद हो गए थे। दरसर 1971 में भारत पाकिस्तान के युद्ध के समय फ्लाइंग अफसर निर्मल जीट जीनेट दस्ते में पालेट के तौर पर श्रीनगर में तेनाद किये गए थे। पाकिस्तान के साथ युद्ध की इस्तिती पैदा होने से पहले श्रीनगर में भारत वायसिना की रक्षा के लिए कोई विमान तेनाद नहीं था। ऐसा 1948 में हुई अंतराश्टी संधी की वच्छा से था। भारत वायसिना के जिस दस्ते की पहली पारते नाती श्रीनगर में हुई वो दस्ता निर्मल जीस सिंग का था। इस वच्छा से वो कश्मीर की भॉगालिक इस्तिती से वाकिफ नहीं थे। और जलवायू भी उनके अनुकूल नहीं थी। कश्मीर की जमा देने वाली धंड और सर्द हवा की उनको आदत नहीं थी। इसके बावजू उन्होंने पूरी पहादुरी और तृंड निश्चे के साथ पाकिस्तानी गुसपैठी विमानों का सामना किया। 14 दिसंबर 1971 को श्रीनगर एरफिल्ट में पाकिस्तानी वायू सिना के 26 स्क्वाडरन के 6 F-86 जेट्स ने हमला किया। उसमें फ्लाइंग अफसर अपने जूटी के लिए तैनाब थे। जैसे ही पाकिस्तान के पहले विमान ने हमला किया। वो जवाबी हमले के लिए तैयार हो गए। उनको दो जीनेट में उडान खरने थी। उनका निरतेत्व फ्लाइट लेटिनेंट घूमन करने वाले थे। जब रन्वे पर पहला बम गीरा तो रन्वे पर धूल और धूमा भड़ गया। उस वज़ा से वो तुरंट उडान नहीं भर पाई। जब रन्वे उडान भरने के लिए फिट था तो दुश्मन के छे विमान की आवास सुनाई थी। जो एर फिल्ट पर हमला कर रहे थे। दुश्मन के हमले के पीच उडान भरने में काफी खत्रा था। इसके बावचूर उन्होंने उडान भरी और पाकिस्तान के दो सेबर जेट को अपने निशाने पर दिया। उन्होंने एक सेबर जेट को सीधा निशाना लगाकर मार गिराया और दूसरे को भी नुकसान पहुँचाया जिससे उसमें आख लग गई। दुश्मन का दूसरा विमान भी गिर गया। इस तरह वो दुश्मन के दो विमान को गिराने में सफल हुए। लेकिन दुश्मन के निशाने पर वो खुद ही आ गए। जब उनके विमान को दुश्मन निशाना बनाया तो उनको बेस पर लोटने की सलहा दी गए। लेकिन कंट्रोल सिस्टम की नाकामी की वच्छा से उनका विमान गिर गया और वो शहीद हो गए। उनकी शहादत बेकार नहीं गए। दुश्मन के तो सेबर जेट मार किराए जाने के बाद उनकी कमर डूट गए। वो शहर और एरफिल्ट पर अपना हमला जारी नहीं रख सके। अंद में उनको पीछे हटना पड़ा और एरफिल्ट से वो खाक खड़े हुए। निर्मलजी सिंग शेखों ने अकेले दुश्मन के छे विमानों का मुकाबला किया। उनकी इस बहादुरी के लिए युद्धकाल के सर्वोच वीरता पदग परमवीर्चक्र से उन्हें सम्मानित किया गया। वो भार्टिवाव से ना के पहले अधिकारी थे जिनको राष्ट का सर्वोच वीरता पुरसकार परमवीर्चक्र मिला। इस पेशक्रश में फिला गता ही नमस्कार।